दोस्तों, इस वीडियो में आप जानेंगे कि bank accounts कितने टाइप के होते हैं, यानी कि बैंक जो खाता होता है वो कितने प्रकार का होता है। How many types of bank accounts in India. जी हाँ गाइज, अक्सर हम नॉर्मली जब भी हम अपना बैंक खाता खुलवाते हैं तो हम अपना saving account ओपन करवाते हैं, यानी कि बचत खाता। लेकिन यार गाइज, इसके अलावा भी बहुत सारे अलग-अलग टाइप्स के bank account होते हैं जिनके बारे में आपको जानकारी होना बहुत ज़रूरी है और कभी ना कभी ये जानकारी आपके बहुत ज़्यादा काम आएगी। तो इस वीडियो को ध्यान से और पूरा देखिएगा ताकि आप लोग अपनी नॉलेज बढ़ा पाएं। हेलो गाइस, मेरा नाम नवीन है, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Humsafar Tech. सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे saving account की, यानी कि जिसको हम हिंदी में बचत खाता भी कहते हैं। दोस्तों हमारे देश भारत में सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाने वाला bank account भी saving account ही है। दोस्तों इस अकाउंट को खुलवाने के लिए आप किसी भी ब्रांच में जा सकते हैं, बैंक की ब्रांच में। आपके पास दो डॉक्यूमेंट होना ज़रूरी है, एक आपका आधार कार्ड और दूसरा आपका पैन कार्ड, और आप बहुत ही आसानी से अपना बैंक खाता खुलवा पाएंगे। अब दोस्तों बात करते हैं saving accounts की की features के बारे में, यानी कि saving account की जो है विशेषता क्या है, खासियत क्या है। तो दोस्तों आप अपने बचत खाते में saving accounts में कितना भी अमाउंट जमा कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों जब आप निकासी करते हैं, विड्रॉल करते हैं, पैसा निकालते हैं, तो उसमें कुछ लिमिट्स होती है, जैसे कि आपका एटीएम कार्ड की कुछ लिमिट रहेगी निकालने की। इसके अलावा चेकबुक की आपके लिमिट रहती है। ये आपके बैंक पर डिपेंड करता है कि वो आपको कितनी लिमिट अलाउ कर रहा है। हालांकि आप ब्रांच में जाकर अपनी लिमिट को कम या ज़्यादा करवा सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं कि minimum balance आपको कितना रखना होता है अपने saving account में। दोस्तों ये आपके बैंक के ऊपर डिपेंड करता है कि वो minimum balance कितना अलाउ कर रहा है आपके saving account के ऊपर। बहुत बैंक में पाँच सौ रुपये minimum balance है और बहुतों में पाँच हज़ार भी है और किसी बैंक में दस हज़ार भी minimum balance मेंटेन करना होता है। हालांकि दोस्तों हमारे देश भारत में प्रधानमंत्री जन धन योजना के तहत बहुत सारे लोगों के जो है बैंक खाते खुलवाए गए थे, जो कि एकदम Zero Balance अकाउंट थे। वहां पर आपको अगर बैलेंस भी नहीं रखना है तो भी कोई आपको charges नहीं देना पड़ता है और यहां पर ये अकाउंट बिल्कुल Zero Balance अकाउंट है। अब बात करते हैं कि सेविंग्स अकाउंट पे आपको इंटरेस्ट कितना मिलता है, यानी कि ब्याज आपको कितना मिलता है। दोस्तों ये आपके बैंक पे डिपेंड करता है कि वो आपको कितना इंटरेस्ट पे कर रहा है, यानी कि मान के चलिए कि आपका एक लाख रुपए जमा है आपके बैंक अकाउंट में, तो आपको कुछ बैंक अलाउ करते हैं साढ़े तीन परसेंट, थ्री पॉइंट फाइव परसेंट, और बहुत सारे बैंक ऐसे भी हैं जहां पर आपको सेवन परसेंट, सात परसेंट का ब्याज मिलता है। यानी कि एक लाख पे साढ़े तीन हज़ार रुपये अगर साढ़े तीन परसेंट हुआ, अगर सात परसेंट ब्याज मिलता है तो सात हज़ार रुपये पूरा आपको एक साल का ब्याज मिलता है। अब बात करते हैं कि saving account के फायदे क्या है।
दोस्तों savings account के फायदे बहुत सारे हैं, लेकिन दो बहुत ज़रूरी फायदे हैं। सबसे पहला यह है कि आपका जो पैसा है बिल्कुल बैंक में सेफ है, यानी कि सुरक्षित है। और दूसरा सबसे बड़ा फायदा यह है कि आपको उस पैसे पर जो है ब्याज मिलता है, इंटरेस्ट मिलता है। तो ये बहुत ही कमाल के दो बड़े फायदे हैं। अब दोस्तों बात करते हैं कि आपको कैसे अपना zero balance saving account open करना है, वो भी ऑनलाइन घर बैठे। अगर आप जानना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा। आप बहुत ही आसानी से अपना Zero Balance खाता घर बैठे खोल पाएंगे। अब दोस्तों बात करते हैं दूसरे नंबर के बैंक अकाउंट के ऊपर, जिसको कहते हैं current account, यानी कि चालू खाता। दोस्तों अक्सर जो लोग बिजनेस करते हैं, व्यापार करते हैं, वो लोग अपना current account ओपन करवाते हैं और current account उनके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। अब दोस्तों बात करते हैं कि current account के features क्या है, यानी कि विशेषता क्या है, क्यों इसको ओपन करवाते हैं, खुलवाते हैं अक्सर बिजनेस करने वाले लोग। दोस्तों अक्सर यहाँ पर होता है कि जितना मर्जी चाहे आप उतना इसमें पैसा जमा कर सकते हैं और जितना मर्जी चाहे आप पैसा निकाल सकते हैं। तो ये सबसे बड़ा फायदा current account का होता है। अब बात करते हैं कि current account में minimum balance कितना होना जरूरी है। तो दोस्तों minimum balance कुछ बैंक में दस हजार रुपये है, कुछ बैंक में बीस हजार है, तो कुछ बैंक में पचास हजार, एक लाख भी है। तो minimum balance ये डिपेंड करता है कि आप किस टाइप का अकाउंट ओपन करवा रहे हैं, ये आपके बैंक पर भी डिपेंड करता है। अब बात करते हैं कि current account पे आपको इंटरेस्ट कितना मिलता है, यानी कि ब्याज कितना मिलता है। तो दोस्तों current account पे आपको जो भी पैसा आप जमा करते हैं, निकालते हैं, उस पर आपको कोई भी इंटरेस्ट नहीं मिलता है, कोई भी ब्याज नहीं मिलता है। अब बात करते हैं कि current account का फायदा क्या है। दोस्तों current account का एक बहुत बड़ा फायदा है जिसको बोलते हैं ओवरड्राफ्ट लिमिट। मान के चले कि आपके current account में दो लाख रुपए बैलेंस है और आपको ढाई लाख रुपए की जरूरत पड़ रही है, तो आप बहुत ही आसानी से ढाई लाख यूज कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों यहां पर बैंक ना कुछ लिमिट अपनी तरफ से आपको देता है जिसको ओवरड्राफ्ट लिमिट कहते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं तीसरे नंबर के बैंक अकाउंट के ऊपर, जिसको कहते हैं salary account. दोस्तों salary account अक्सर जो कंपनीज होती है वो अपने एम्प्लॉयज का, यानी कि जो कर्मचारी उस कंपनी में काम करते हैं, उनका बैंक खाता बैंक के द्वारा खुलवाया जाता है। और यहाँ पर बैंक करता यह है कि कंपनी के बिहाफ पर कंपनी के जो एम्प्लॉयज होता है उनका खाता अपने बैंक में ओपन कर देता है। अब बात करते हैं salary account की की features के बारे में, यानी कि विशेषता क्या है। दोस्तों यहाँ पर विशेषता सबसे बड़ी ये है कि यहाँ पर जो आपकी कंपनी पैसा आपका ट्रांसफर करती है हर महीना, कैश में ना देकर आपके सीधा बैंक अकाउंट में ट्रांसफर किए जाते हैं। और यहाँ पर ना कंपनी कितना भी पैसा आपको ट्रांसफर कर, कर सकती है, यहाँ पर कोई भी लिमिट नहीं है। अब बात करते हैं कि salary account में minimum balance कितना होना चाहिए। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि salary account में आप Zero Balance रख सकते हैं, यानी कि मान के चलिए आपकी कंपनी आपको पंद्रह हजार रुपये महीने की सैलरी दे रही है, तो आप चाहे तो पूरा का पूरा पंद्रह हज़ार अपना निकाल सकते हैं, विड्रॉल कर सकते हैं और आपको यहाँ पर बिल्कुल भी कोई भी बैलेंस मेंटेन नहीं करना, एकदम Zero Balance अकाउंट है। अब बात करते हैं कि आपको सैलरी अकाउंट में कितना इंटरेस्ट मिलता है, यानी कि ब्याज कितना मिलता है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर आपको कोई भी इंटरेस्ट नहीं मिलता है अगर आपका सैलरी अकाउंट है। अब दोस्तों बात करते हैं कि सैलरी अकाउंट का बेनिफिट क्या है, यानी कि फायदा क्या है। तो सैलरी अकाउंट को आप कभी भी अपना saving account में कन्वर्ट करा सकते हैं। इसके लिए आप ब्रांच में जाएं और वहां पर आप बोल सकते हैं कि मेरे सैलरी अकाउंट को आप जो है कन्वर्ट कर लीजिए saving account में। हालांकि दोस्तों अगर आप किसी कंपनी में जॉब छोड़ देते हैं, नौकरी छोड़ देते हैं और तीन महीने तक आपके अकाउंट में सैलरी नहीं आती है तो बैंक आपका जो सैलरी अकाउंट है उसको ऑटोमेटिकली उसको saving account में कन्वर्ट कर देता है। हालांकि दोस्तों यहाँ पर हर एक बैंक का टर्म एंड कंडीशंस यानी कि नियम और शर्तें अलग-अलग हैं, लेकिन आप बाद में अपना सैलरी अकाउंट को saving account में कन्वर्ट करा सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं चौथे नंबर के अकाउंट के बारे में, जिसको बोलते हैं nre account. दोस्तों nre account कोई भी अनिवासी भारतीय खोल सकता है, यानी कि जो व्यक्ति भारत से बाहर मिनिमम कम से कम छः महीने से ज़्यादा जो है काम करने के लिए या फिर पढ़ाई करने या किसी भी काम के लिए जाता है तो वो पर्सन इंडिया में, भारत देश में अपना nre खाता खुलवा सकता है। दोस्तों nre account basically three types के होते हैं, तीन प्रकार के होते हैं। सबसे पहला जो अकाउंट होता है वो होता है nro। चलिए हम यहाँ पर एक इसको एग्जांपल में समझते हैं। दोस्तों nro account का फुल फॉर्म होता है non-resident ordinary account. और गाइस कोई भी व्यक्ति मान के चलिए कोई पर्सन है वो इंडिया से बाहर किसी दूसरी कंपनी में नौकरी करता है या अपनी फैमिली के साथ में किसी दूसरे देश में शिफ्ट हो चुका है, तो उस कंडीशन में मान के चले कि उस पर्सन की इंडिया में कोई घर है जो वो रेंट पर दे रहा है, किराए पर दे रहा है, या हो सकता है उनकी कोई शॉप है, दुकान है जिसको वो किराए पर दे रहे हैं, या हो सकता है कोई प्रॉपर्टी हो, तो जो भी वहाँ से उनका रेंट आता है, इनकम आती है, वो इनकम जो उनको लेनी है, रिसीव करनी है, उसके लिए उनको चाहिए होगा एक bank account, यानी कि जो भी उनकी प्रॉपर्टी से या फिर उनकी जो है हाउस से या फिर शॉप से उनका इनकम आता है, उनको जमा करने के लिए उसके लिए चाहिए होता है अकाउंट। तो उसके लिए उनको बैंक में एक अकाउंट ओपन करना होता है और जो अकाउंट वो ओपन करवाते हैं उसको कहते हैं गाइस nro account, यानी कि non-resident ordinary account. अब बात करते हैं nro account की विशेषता क्या है। दोस्तों यहाँ पर इसकी सबसे बड़ा की features ये है, विशेषता ये है कि आप यहाँ पर इस अकाउंट में कितना भी पैसा जमा कर सकते हैं, डाल सकते हैं, इसकी कोई लिमिट नहीं है। अब बात करते हैं कि nro account में minimum balance कितना होना जरूरी है। तो दोस्तों जिस तरीके से हमारे saving accounts में हज़ार रुपये, पाँच सौ रुपये, दस हज़ार रुपये minimum balance होता है, ठीक उसी तरीके से nro account में भी minimum balance मेंटेन करना होता है।
ये आपके बैंक के ऊपर डिपेंड करता है कि आपका किस बैंक में अकाउंट है और किस बैंक की लिमिट minimum balance की कितनी है। अब बात करते हैं कि interest rate कितना मिलता है nro account में। तो दोस्तों nro account में जो interest rate मिलता है, जिस तरीके से हमारे saving account पे मिलता है, ठीक लगभग उसी तरीके से यहाँ पर भी आपको interest rate यानी कि ब्याज दर देखने को मिलती है। अब दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर nre account में दूसरे टाइप का जो अकाउंट होता है वो होता है nre। चलिए यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पर समझते हैं। तो दोस्तों nre account का जो फुल फॉर्म होता है non-resident external. गाइस मान के चले कि कोई भी इंडियन सिटीजन है यानी कि भारतीय नागरिक है, वो विदेश में किसी कंपनी में नौकरी करता है, ठीक है। तो मान के चले कि कोई किसी टेक्नोलॉजी कंपनी में अमेरिका में नौकरी कर रहा है कोई पर्सन जो इंडियन सिटीजन है, और वहां पर जो उनको इनकम मिलती है यानी कि सैलरी मिलती है वो डॉलर में मिलती है। अब उनको वो पैसा जो है इंडिया में ट्रांसफर करना है तो उसके लिए उनको एक bank account चाहिए होता है जिसको कि nre account कहते हैं। हालांकि गाइज saving account में भी वो पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं, लेकिन nre account में बहुत सारे एडवांटेज है और बहुत सारी छूट भी मिलती है, तो इसीलिए यहाँ पर nre account open करवाते हैं। उसके बाद जो उनका पैसा डॉलर में उनको मिलता है वो इंडिया में रुपीज़ में कन्वर्ट हो जाता है और उसके थ्रू जो है उनकी फैमिली आसानी से उस पैसा को यूज़ कर पाती है। अब दोस्तों बात करते हैं nre account की features के बारे में, विशेषता के बारे में। तो यहाँ पर nre account की सबसे कमाल की विशेषता यह है कि आप कितना भी पैसा यहाँ पर डाल सकते हैं, इसकी कोई लिमिट नहीं है। यहाँ पर भी आपको minimum balance उसी तरीके से मेंटेन करना होता है जिस तरीके से हमारा saving account या nro account में मेंटेन करना होता है। वो बैंक पर डिपेंड करता है कि minimum balance आपका कितना रहना जरूरी है। अगर बात करें interest rate की यानी कि ब्याज दर की, तो nre account में भी ब्याज आपको ठीक उसी तरीके से देखने को मिलता है जिस तरीके से saving account में और nro account में देखने को मिलता है। अब बात करते हैं कि nre account है ना, उसके benefits क्या है, फायदे क्या है। तो दोस्तों अगर आपके पास भी nre account रहेगा तो आप किसी भी बैंक में जाकर जो है अपने एनआरआई की जो nre account के बिहाफ पर जो है अपना saving account, बचत खाता, साथ ही साथ में करंट खाता भी ओपन करवा पाएंगे। अब बात करते हैं nre account के तीसरे टाइप के अकाउंट के बारे में जिसको बोलते हैं fcnr। चलिए यहाँ पर एग्जांपल में समझते हैं कि fcnr account होता क्या है। अब गाइस fcnr का फुल फॉर्म होता है foreign currency non-resident. अब गाइस मान के चलिए कोई अंकल जी हैं, वो विदेश में अपनी फैमिली के साथ में शिफ्ट हो गए हैं, या फिर मान के चलिए वो वहां पर नौकरी कर रहे हैं और इंडियन सिटीजन है, भारतीय नागरिक है, लेकिन वो विदेश में काम कर रहे हैं और वहां पर जो भी उनको इनकम होती है, सैलरी मिलती है, वो डॉलर के फॉर्म में मिल रही है। फॉर एग्जाम्पल मान के चलिए अगर गाइज वो चाहते हैं कि उनका जो डॉलर है वो इंडिया में जब हम ट्रांसफर करें तो रुपीज़ में कन्वर्ट ना होकर डॉलर के फॉर्म में ही उनके अकाउंट में रहे, तो उस कंडीशन में उनको fcnr account India में ओपन करवाना होता है। और उसके बाद होता यह है कि जो भी वो डॉलर में ट्रांसफर करते पैसे वो उनका डॉलर में ही अकाउंट में जमा हो जाते हैं। अब दोस्तों nre account का जो fcnr account है ना, उसमें भी आपको ब्याज दर, interest rate भी सेम मिलता है, जिस तरीके से बाकी nre account में मिलते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपको की features यानी कि जो है विशेषताएं भी सेम टू सेम मिलती है। minimum balance भी आपको उस तरीके से मेंटेन करना होता है जिस तरीके से बाकी nre account में मेंटेन करना होता है। अब दोस्तों बात करते हैं पांचवें टाइप के अकाउंट के बारे में, जिसको बोलते हैं rd account, जिसका फुल फॉर्म होता है रिकरिंग डिपॉजिट, जिसको कि हिंदी में बोलते हैं आवर्ती जमा खाता। अब दोस्तों यहाँ पर rd account वो ओपन करवाते हैं रिकरिंग डिपॉजिट, जो चाहते हैं कि जो उनका पैसा है वो पैसे पे उनको ज्यादा ब्याज मिले तो वो अपना rd account ओपन करवाते हैं। अब बात करते हैं कि rd account की की features क्या है, यानी कि विशेषता क्या है। दोस्तों आप किसी भी बैंक में अपना आरडी खाता खुलवा सकते हैं। मिनिमम यानी कि कम से कम एक हजार रुपए की आप मंथली सेविंग से अपना rd account ओपन करवा सकते हैं। अब बात करते हैं कि rd account में बैलेंस कितना मेंटेन करना होता है। तो दोस्तों जितना भी आप rd account ओपन करवाते हैं, खुलवाते हैं, तो आपको जितना आप पैसा वहां पर जमा करते हैं, मान के चलिए कि आपने दो हजार रुपए महीने की rd account अपना खुलवाया है तो आपको हर महीना उतना ही पैसा आपको जमा करना होता है उस अकाउंट में। अब दोस्तों बात करते हैं कि इंटरेस्ट कितना मिलता है, ब्याज कितना मिलता है। दोस्तों नॉर्मली जैसे हम saving account में पैसे जमा करते हैं तो साढ़े तीन से लेकर परसेंट से लेकर और यहाँ पर सात परसेंट का ब्याज मिलता है, लेकिन rd account में कभी-कभी आठ परसेंट तक आपको इंटरेस्ट देखने को मिलता है। ये डिपेंड करता है कि आपका बैंक आपको कितना इंटरेस्ट प्रोवाइड करवा रहा है। अब बात करते हैं छठवें नंबर के अकाउंट के बारे में, जिसको बोलते हैं फिक्स डिपॉजिट, जिसको हम एफडी भी कहते हैं, जिसको हिंदी में सावधि जमा खाते भी कहा जाता है। और दोस्तों fd account जो है एक लमसम अमाउंट आप अपना कुछ टाइम के लिए आप जमा कर सकते हैं और उस पैसे पर जो है अच्छा इंटरेस्ट पा सकते हैं। और साथ ही साथ में दोस्तों fd account आपका जो है एकदम सेफ है, यानी कि बिल्कुल आपका सुरक्षित पैसा होता है। दोस्तों बात करते हैं fd account की की features के बारे में, यानी कि विशेषता क्या है fd account की। तो fd account में आप जो है कितना भी पैसा जमा कर सकते हैं, इसकी कोई लिमिट नहीं है। साथ ही साथ में जितना भी पैसा आप जितने साल के लिए अपना जमा करते हैं तो उस पर जो है आपका टाइम पूरा होने के बाद आपका जो ब्याज है वो ब्याज के साथ में आपका जो फिक्स डिपॉजिट अमाउंट होता है उसके साथ आपका ब्याज भी ऐड करके आपको दे दिया जाता है। अब बात करते हैं कि बैलेंस कितना मेंटेन करना होता है। तो दोस्तों यहाँ पर जो है आप लमसम कितना अमाउंट भी जो है अपना fd account ओपन कर सकते हैं। मान के चलिए मैं पांच लाख रुपए की अगर ओपन करवाना चाहूँ दस साल के लिए, तो मैं उस पांच लाख रुपए को अपना bank account में रख लूंगा, यानी कि fd account में रख लूंगा, और उस अकाउंट को मैं दस साल बाद जब पैसा निकालूंगा तो उस पर जो भी interest rate रहेगा उसका ब्याज के साथ साथ मेरा जो जमा राशि है वो मुझे मिल जाएगी। अब दोस्तों बात करते हैं fd account में आपको इंटरेस्ट कितना देखने को मिलता है। तो ये डिपेंड करता है कि आपका बैंक आपको कितना ब्याज दर दे रहा है। हर बैंक में दोस्तों interest rate अलग होता है fd account का, तो आप अपने बैंक में जाकर या फिर आप ऑनलाइन पता कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं कि fd account के benefits क्या है, फायदे क्या है। तो दो बहुत बड़े फायदे हैं fd account के। सबसे पहला फायदा है कि यहाँ पर आपको ज़्यादा इंटरेस्ट मिलता है, ब्याज दर आपको ज़्यादा देखने को मिलती है। और दूसरा सबसे बड़ा फायदा है कि यहाँ पर रिस्क कम है, यानी कि यहाँ पर आपका बिल्कुल सेफ इन्वेस्टमेंट है, आपका सुरक्षित पैसा है। तो आप बाद में जब टाइम पूरा हो जाता है तो आप बहुत ही आसानी से अपना पैसा के साथ साथ में interest rate ले सकते हैं। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर छह अलग अलग टाइप्स के bank account के बारे में आपको बताया। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं, और अगर आपने वीडियो को अब तक लाइक नहीं किया है लाइक करके शेयर जरूर कर दें, और अगर आपका कोई सवाल है तो आप कमेंट करके जरूर बताएं।